हेलो एवरीवन, Kanchan ki rasoi में आपका स्वागत है। तो आज मैं लेके आई हूँ गुलाब जामुन। तो इसकी रेसिपी हम स्टार्ट करेंगे। अभी हम देखिए आपको दिखाएंगे कि कितने सॉफ्ट सॉफ्ट हम बनाने वाले हैं गुलाब जामुन। ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही अच्छे बनने वाले हैं। तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए शुरू करते हैं। डेढ़ कप मैं इसमें डाल दूँगी चीनी। और डेढ़ कप ही हम पानी डालेंगे। गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे। अब इसको लगातार चलाते रहेंगे। तो ये देखिए चीनी हल्की हल्की गलने लगी है। तो इसमें हल्का हल्का उबाल आने लगा है। तो ये देखिए मैंने कुटी हुई इलायची डाल दी है इसमें। तीन इलायचियाँ डाली हैं मैंने कूट के। और एक चुटकी में डाल रही हूँ फूड कलर। मिक्स कर देंगे इसे भी। ये देखिए चाशनी हमारी पकने वाली है। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम किया हुआ है, बहुत ज़्यादा हाई नहीं किया है। जब तक हम इधर ब्रेड ले लेते हैं और इसे साइड से कट कर देंगे। ये देखिए मैंने आठ से दस ब्रेड ली हैं। ब्रेड के किनारे चारों तरफ से हम काट देंगे। तो ये ब्रेड के गुलाब जामुन बनने वाले हैं। बहुत ही अच्छी रेसिपी है, आप लोग ज़रूर ट्राई करना। और ये रेसिपी अच्छी लगे तो ज़रूर सब्सक्राइब करना मेरा चैनल। तो ये देखिए इस तरीके से हम टुकड़े टुकड़े करके प्लेट में डाल देंगे। तो ये देखिए सारे टुकड़े कर दिए हैं मैंने। अब हम इसमें two tablespoon milk powder डालेंगे। अब इसमें आधा कप दूध लेके थोड़ा थोड़ा करके डालते डालते इसे गूंदेंगे। बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए, बिल्कुल चिकना हो जाना चाहिए। हथेली से दबाते हुए हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है। ये देखिए इस तरीके से।
अब हम थोड़ा सा हाथ में घी लगा लेंगे। घी लगाने के बाद अच्छे से इसे इसमें लगाएँगे घी को और फिर से हम थोड़ा सा दबाते हुए इसे अच्छे से मिक्स करेंगे घी को और चिकना हो जाएगा अच्छे से। ये देखिए घी लगाने के बाद बहुत ही अच्छे से चिकना हो गया है। अब हम छोटी छोटी बॉल्स बनाएँगे। तो ये देखिए इस तरीके से बनानी है। कोई भी साइज़ आप दे सकते हैं, छोटा बड़ा जैसे भी आपको देना है। ये छोटे छोटे वाले गुलाब जामुन बना रही हूँ मैं। ये देखिए ऐसे सारे रेडी कर लेंगे हम। तो ये देखिए सारे रेडी हो चुके हैं। चाशनी को एक बाउल में डाल लेंगे पहले। चाशनी हल्की गर्म ही है। तो चलिए गैस पे रख देते हैं कढ़ाई। गर्म हो चुकी है कढ़ाई। अब हम इसमें डालेंगे देसी घी। ये देखिए देसी घी मैंने कढ़ाई में डाल दिया है। अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम एक एक करके सारी बॉल, गैस का फ्लेम हम हल्का ही रखेंगे, बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखना है, नहीं तो सारे एकदम से जल जाएँगे। हल्की आंच पे ही पकाना है हमें, जो कि अंदर तक अच्छे से पक जाए। ये देखिए हल्के हल्के ब्राउन होने लगे हैं। अभी हम इसे थोड़ा सा डार्क और कर लेंगे। ये देखिए डार्क हो चुके हैं। सारे गुलाब जामुन हम निकाल लेंगे, एक प्लेट में डाल लेते हैं पहले। अब इसको हम चाशनी में तुरंत डाल देंगे, गरम गरम ही डालेंगे। ये देखिए बाकी के भी फ्राई कर लेंगे। तो इनको भी हम अच्छे से गोल्डन होने देंगे। ये देखिए गोल्डन हो गए हैं, थोड़ा और डार्क करेंगे हम इसे। तो ये देखिए काफ़ी अच्छा कलर आ गया है। इन्हें भी निकाल के हम चाशनी में डाल लेंगे। इन्हें तीन से चार घंटे हम छोड़ देंगे चाशनी में डाल के। तीन से चार घंटे हो चुके हैं। अब हम पिस्ता से गार्निश कर देंगे। अगर आप लोगों को ये मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर एंड फॉलो ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Tata, bye bye.